हेलो फ्रेंड्स, आज हमने बनाया है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी कढ़ाई पनीर और आज हम मल्टीटास्किंग करेंगे। अपने दूसरे स्टेप्स की तैयारी भी हम बीच-बीच में साथ में करते जाएंगे। तो यहाँ पर मैंने अपने ही किचन गार्डन से तीन SHIMLA MIRCH ली है। बीज निकाल के इस तरह से बड़े पीसीज में इनको काट के रख लिया है। 400 ग्राम पनीर लिया है और इसके भी बड़े पीसीस करके मैंने रखे हैं। चार टमाटर की प्यूरी यहाँ पर करके रख ली है। दो बड़े अनियंस को फाइन चॉप करके रख लिया है और एक बड़े प्याज के थोड़े बड़े साइज़ के पीस काट के इस तरह से रेडी करके रखे हुए हैं। अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची का एक दरदरा सा पेस्ट बना के रख लिया है और अनसॉल्टेड बटर लिया है यहाँ पर तीन टेबल स्पून्स और टोमेटो पेस्ट हमें चाहिए टू टेबल स्पून्स। और हम लेंगे कढ़ाई मसाले के लिए कुछ साबुत मसाले। तो यहाँ पर धनिया, जीरा, meethi saunf, kali mirch, laung, इलायची, सूखी लाल मिर्च और ajwain के कुछ दाने मैंने लिए हैं और इनको हम ड्राई रोस्ट करके अपना एक मसाला बनाएंगे। तड़के के लिए आधा चम्मच जीरा के दाने और कुछ सूखी लाल मिर्चें, गरम मसाला, धनिया पाउडर, हल्दी का पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च, Kasuri methi और नमक हमने लिया है। इसकी डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी कि क्या चीज़ मैंने कितनी यहाँ पर डाली है। दो से तीन टेबलस्पून ऑयल गरम करके उसमें जीरा और मिर्ची को अच्छे से भून लेंगे 20-30 सेकंड के लिए और हम उसमें अपने अनियंस को डाल देंगे, सौटे करेंगे। जब इनका हल्का सा कलर चेंज होने लगेगा तब हम हल्के से गैस पर इनको पकने देंगे और साथ-साथ में अपने सूखे मसालों को रोस्ट कर लेंगे। थोड़ा सा नमक डाल देंगे उसमें इवन रोस्टिंग के लिए और अच्छी सी खुशबू आने तक हम इन मसालों को रोस्ट कर लेंगे। अनियन अब 40-50% तक पक गया है। हम इसमें अपना अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची का पेस्ट डाल के इसको अच्छे तरह से रोस्टिंग के लिए रख देंगे। जब ये सुनहरा हो जाए, ऑयल इसमें से अलग होने लगे, तब हम अपनी टोमेटो प्यूरी को मसाले में डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पर हम टू टेबल स्पून टोमेटो पेस्ट का या टोमेटो प्यूरी का डाल देंगे। ये रेडीमेड है मार्केट वाली। इससे अच्छा सा कलर और थोड़ी अच्छी खटास हमारी सब्ज़ी में आएगी। साथ में हम अपने पिसे हुए सारे मसाले डाल देंगे। Kasuri methi को अभी हम इसमें मिक्स नहीं करेंगे। आप चाहें तो टोमेटो पेस्ट या प्यूरी को स्किप भी कर सकते हैं। ढककर हम इस gravy को पकने देंगे ताकि किचन भी गंदी ना हो। दूसरी तरफ गैस पर हम हाफ टे टेबलस्पून ऑयल का डाल के पहले अनियन को रोस्ट होने के लिए डाल देंगे और जब अनियन 40 परसेंट तक रोस्ट हो जाए तो साथ ही में Shimla mirch को भी रोस्टिंग के लिए डाल देंगे और मीडियम फ्लेम पर इनको पकने देंगे। तब तक साथ में अपना मसाले को ग्राइंड कर लेंगे। इसको हमने दरदरा ही पीसना है। सब्जियां भी अच्छे से पक रही हैं। अब gravy को चेक कर लेते हैं। एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे और फिर से ढककर हम इसको पकने देंगे। अब हमारी सब्जियां अच्छे से ये रेडी हो गई हैं। इनको हमने क्रंची ही रखना है, बहुत ज़्यादा नहीं पकाएंगे। इसी पैन में अब मैं पनीर भी डाल दूंगी। ऑयल मैंने इसमें बहुत ही ज़्यादा कम डाला है। आप चाहें तो ज़्यादा ऑयल में भी इनको फ्राई या शैलो फ्राई कर सकते हैं। ये देखिए पनीर भी अब अच्छा दिखाई दे रहा है, हल्का हल्का सुनहरा हो गया है। हमने बहुत ज़्यादा इसको डार्क नहीं करना है। जो मसाला हमने पीस के रखा है उसको हम इसमें डाल देंगे दो से तीन चम्मच टीस्पून्स और अच्छे से मिक्स करके मसाले के साथ हम इन सब्जियों को दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे। जस्ट टू मेक श्योर आप करें कि ये सब्जियां जले नहीं, बीच बीच में इनको पकाते रहें। अब फिर से gravy को देख लेते हैं। अब gravy हमारी अच्छे से पकती हुई दिखाई दे रही है। ऑयल भी ऊपर आना शुरू हो गया है। बहुत ज़्यादा ऑयल आपको मेरी सब्जियों में नहीं दिखेगा क्योंकि मैं कम से कम ऑयल या घी में सब्ज़ी बनाना पसंद करती हूँ। अब हमने इसमें Kasuri methi डाल दी है और साथ में बटर डाल दिया है। आप चाहें तो घी का यूज़ भी कर सकते हैं और चाहें तो इस स्टेप को पूरी तरह से स्किप भी कर सकते हैं। बटर या घी डालने से gravy में एक शाइन आती है और थोड़ा रिचनेस हमारे gravy को मिलती है। अब हमारे यहाँ मसाला ये बनकर बिल्कुल तैयार है और हमने जो सब्जियां भी रेडी करके रखी हैं उनको हम इसमें डाल देंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे और फिर से हम इनको ढककर पहले दो से तीन मिनट तक पकाएंगे। तो अच्छे से मिक्स मैंने कर दिया है। I hope friends के आपको ये इजी और क्विक रेसिपी पसंद आएगी। आप इसको बना करके ज़रूर ट्राई करेंगे। बीच में मैंने इसको चेक किया और फिर से अब मैं इसको एक से दो मिनट तक पका लूँगी। अब ये सब्ज़ी हमारी बनकर बिल्कुल तैयार है। जो भी ऑयल हमने डाला है वो भी इसमें से अलग से हमें दिखाई दे रहा है। अब इसको अपने मनचाहे स्टाइल में आप सर्व करिए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए ताकि हम और भी अच्छी अच्छी रेसिपीज़ के साथ मिलते रहें। And thank you for watching this video. See you again soon. Thank you.